देखियो हो को सीम ने घुसा दियो हो आज हम आपको दिखाएंगे एक नहीं की लोकेशन पर आये हुए है जो की देखने में काफी सुन्दर है तो चलिए हम आपको वहां पर लेकर चलते हैं और दिखाते हो वहां का कुछ अमेजिंग सा सीन तो फ्रेंट्स आपको बता दें कि यहां पर देखिये पुरा रेत ही रेत है और आपको हम देखाते हैं यहां देखिये अमारे पीछे सिर्फ बालू ही बालू है और आपको हम लेके चलते हैं कोछी के पास और वहां का आपको पानी का नजरा दिखाते हैं तो फ्रेंट्स आप देख सकते हैं यहां का जो रास्ता है उबर खावर है और इसी रास्ते से हम चलेंगे कोशी और आप देख सकते हैं यहां पर कुछ भैस चर रहा है देखिए यहां कितना सारा भैस है जो कि घास चर रही है फाइनली आप हम पहुच चुके हैं कोशी नदी और यह चोर्टा सान नदी है और आप देख सकते हैं इसके उससे जो कि बहुत बढ़ा नदी है और आपको हम दिखाते हैं कि अखा कुछ दृष और अभी बतादे कि पानी भावत तेज गति में भाव रहा है और यहां कि मिट्टी जो है काफी से से क्ट रहा आए तो हम चलिए आपको दिखाते हैं नजदीक जाकर तो फाइनली हम आपको दिखाते हैं कोशी का नजारा और अभी जो एक कि मिट्टी का कटाव बहूत तेज है तो हमें ध्यान रखना रफ देख सकते हैं देखक यहां बालू हम आपको दिखा रहे हैं और हमारे पीछे जो देख रहे हैं ID कों चलते हैं को सी नदी के पास अपको हम दिखाते हैं कोशी नदी का जल अस्तर अभी कितना तेज है और धार उसका बहुत ज्यादा है तो फैनली हम अब उस जगह पहुच चुके हैं आप हमारे पीछे देख सकते हैं यह कोशी नदी और काफी जल अस्तर यहां तेज है और आपको ध्यावन रखना होगा क्योंकि म आज चुके हैं कोशी नदी के पास और अभी जोई किसका जल दिखे काफी सुन्दर लगड़ा है और देखने में बहुत अच्छा है और जोई इसका जल अस्तर काफी तेज है और आप देख सकते हैं यहां का जोई मिट्टी कट कट के कोशी में समा रहा है दूर दूर तक पानी का नजारा कितना अध्भूत लगड़ा है तो फैनली हम अब आ चुके हैं यहां कोशी नदी के पास और आपको नजदीक से जाके हम दिखाते हैं पानी का जल अस्तर और आपको बता दें कि मिट्टी जोई की काफी तेज गती में कट रहा है इसलिए हम जोई की दूर दिखाने वाले थे तो आप देख सकते हैं यहां का जो नजारा कितना खूबसूरत है और काफी खतरनाग भी है अगर आप यहां थोड़ी दिर रूख सकते हैं तो यहां कोई भी अनोहनी हो सकता है क्योंकि इसका मिट्टी जो है कट-कट के उसमें कट रहा है बड़ी तेज है इसलिए हम बहुत ही नजदिक आचुके हैं और आप देख सकते हैं हमारे पीछे यह कोई नदी बहुत बड़ा है और इसमें आभी परणी का जलस्तर काफी तेज हो चुका है तो आप देख सकते हैं कोई-दी काफी सुन्दर लगता है अभी और देखने में भी यह बहु कोसी नदी का जलस्तर अभी कितना ज्यादा है और देखने में भी कितना सुन्दर लगता है और अद्भूत लगता है तो फ्रेंट्स आप देख सकते हैं या कोसी नदी का नजरा कितना अद्भूत है और पानी जगते हैं कितना तेज है तो बीच में जो एक दार चल रहा है औ और अभी हम नजदीक से आपको दिखा रहे हैं ये कोसी नदी का नजरला काफी आप दूर-दूर तक देख सकते हैं पानी ही पानी नजर आ रहा है क्योंकि बारीस हुई है और बारीस की पज़ा चुछा आपको बता दें की अभी बहुत ही कम पानी है और इसे भी अधीक पानी हो जाता है तो आप देख सकते हैं यहां इस प्रकार है और पानी का रबतार बहुत देज़ है बीच में आप देख सकते हैं और वहाँ यहां पर लोग सब कसरत करने के लिए आता होगा इसलिए यह बना हुआ है तो हम आपको दिखा दे यहां पर और यहां जो चारो तरफ बालू ही बालू है और इसके आगे जो आपको को सिन नजी का द्रिस देखने के लिए जिक्यो हो को सिमने घुसादी हो हो जयाद। झाल लो झाल जो है